सफलता उन्हें मिलती है जिनके सपनों में जान होती है पंखों से कुछ नहीं होता हौशनों से उडान होती है दुस्चन्त कुमार के इनी पंक्तियों के साथ स्वागत है आपका केरियर कंचन सिविल सर्विसेज एकेडमी में दोस्तों नमस्कार मैं आज आज आपके समच बात करने आया हूँ कि BPSC की तयारी कैसे करें अगर आप ऑफिसर बनना चाहते हैं BPSC की तयारी करना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्पूर्ण है इसे अंत तक देखना न भूलेंगे इसमें हम बात करेंगे कि क्या है BPSC की ABCD क्या है BPSC तयारी करने के लिए स्टेट जी और क्या है उसका सिलेवस और किन रन्नितियों के साथ और किन पाठ्ठी कुस्तकों के साथ हम BPSC की तयारी कर सकते हैं तो आईए एक नजर हम डालते हैं BPSC पर BPSC की तयारी क्या है BPSC की ABCD तो ABCD अगर बात करें BPSC की तो हमने इसे इसको कोडिंग किया है A for Ambition of Life अगर आप BPSC की तयारी करना चाहते हैं तो आपके पास जीवन का एक लक्ष होना चाहिए कि आप करना क्या चाहते हैं इस जीवन को किस रूप में सकार करना चाहते हैं दूसरा है B A B Brilliant Thinking आपके पास अच्छा सकारात्मक और तेश सोच होनी चाहिए और C C for Commitment for Dreams आपके जो सपने हैं उनके परती आप Commitment कर लीजिए द्रिल निश्चे कर लीजिए एक परकार से उसके साथ समझोता कर लीजिए संधी कर लीजिए कि हर हाल में इसे पूरा करना है और D D for Devoted to Success यानि सफलता के परती पूरी तरह से समर्पित है तो इन चार गुनों को विकास करके ये जन्मजात नहीं होता है इनका विकास करना पड़ता है इन चार गुनों का विकास करके आप BPSC की सफलता पूर्वक तयारी करके ऑफिसर बन सकते हैं अब बात करें कि कौन कौन से गुन आपके अंदर होना चाहिए एक आफिसर बनने के लिए BPSC की तयारी करके यूपीसी की तयारी करके और तमाम सारे जो स्टेक PCS में सिविल सर्विसेज में केरियर बना रहे नव्यूबक अगर सोच रहे हैं बनाने की सोच रहे हैं तो क्य आपके अंदर नवगुन होना चाहिए नवगुन में क्या है तो सबसे पहले एक आपके पास सपना होना चाहिए चुकि अगर सपना नहीं होगा तो फिर आप कैसे सकार करेंगे क्योंकि भारत के राश्पती डक्टर एपी जे अब्दूल कलाम भारत रत्न वही कहा करते थे कि भारत के नव्यूबकों को सपने देखना चाहिए अगर सपने नहीं होंगे तो नव्यूबक किस दिसा में चलेंगे और इसके लिए कहते थे वे कि सपने वे नहीं होते हैं जिसे हम सोते हुए देखते हैं बलकि सपने तो वे हैं जो हमें सोने नहीं देते हैं तो एक सपन को कुछ देना है देश दुनिया और समाज के लिए कुछ हमें करना है तो ओफिसर बनके आप अपने कैरियर को इस उच आयाम दे सकते हैं कि आपके पास सब कुछ करने का मोगा रहेगा तमाम सारे भारत के नव्यूवक शिविल सर्विसेज में अपना कैरियर बनाना चाहते है केरि, या आशमान चूती जो केरिएर है, सिबिल सिवा में केरियर, जो आशमान चूती केरियर है तो इसको बनाने के लिए हर नव्यूवक का एक सपना होता है आईए अगर उस परकार की सपना है, तो देखते हैं कि आपके अंदर और भी कौन से कुन बून होंगे तो दूसरा है दिर्णिस्चे, आपके अंदर एक दिर्णिस्चे होना चाहिए, एक प्रतिग्या होना चाहिए, कि अगर आपने किसी कारी को ठान लिया है, तो उसे हर हाल में करना है, चाहे कितना भी मुसिबत आए, चाहे कितना भी तकलीप आए, चाहे कितना भी रोडा आए लेकिन हमें उस कारी को अवसी करना है मजबूत इच्छा सकती और इसके लिए हमारे पास मजबूत इच्छा सकती होनी चाहिए क्योंकि अगर आपके पास मजबूत इच्छा सकती नहीं होगी तो सुरुवाती जो अरचन है, सुरुवाती जो बाधाएं है उसी को आप पार नहीं कर पाएंगे और हंतियार डाल देंगे तो इसलिए एक मजबूत इच्छा सकती का होना चाहिए मजबूत इरादा का होना चाहिए और सक्ची लगन अगर आपके पास मजबूत इरादा है तो आप जो तैयारी करने के लिए सोच रहे हैं और उसके लिए जो आपको पढ़ाई करना पढ़ेगा जो महनत करना पढ़ेगा उसके लिए सच्ची लगन मतलब दिल से इंट्रेस्ट होना चाहिए यह नहीं लगना चाहिए कि जैसे बच्चपन में हम लोग किसी पढ़ते थे तो टीचर के डर से या माता-पिता के डर से पढ़ते थे ताकि हम पढ़ें तो उनसे डाट खाने से अमार खाने से बच जाए तो उस परकार नहीं बलकि जो अपने हिल्दय से अपने on interest से तयारी क करना शुरू करना पड़ेगा कठीन परिश्रम और इसके लिए आपको कठीन परिश्रम करने के लिए भी तैयार रहना पड़ेगा क्योंकि कठीन परिश्रम का कोई विकल्प नहीं है अगर सिविल सर्विसेज में केरियर बनाना चाहते हैं तो आपको कठीन परिश्रम करना प लिए भी प्रोपर वे है गेट से निकलेंगे या स्टेशन जाएंगे या हवाई अड़ा पे जाएंगे एरपोर्ट पे जाएंगे वहां से उस रास्ते से हम पहुँच चकते हैं अगर हम प्रोपर वे सही दिसा का अनुसरा नहीं करते हैं तो फिर दिल्ली दूर ही रहेगा तो नहीं होता है इसके लिए आपको लगतार लगे रहना पड़ेगा और अगर इस बार में हुआ तो अगली बार निस्चित आपका होगा और उसके बाद आसावादी, अप्टिमिस्टिक होना चाहिए, आसावादी होना चाहिए, कि निस्चित होगा, क्यों नहीं होगा, मेरा भी होगा, क्योंकि आप भी मानव है, और एक कहवत है, man can do what man has done, अर्थाथ, अगर कोई भी कारी जो एक लगना पड़ेगा कि हम भी कर सकते हैं I will do it और उसके बाद उचीत मार्गदर्सन यह जरूरी है क्योंकि आप तैयारी करेंगे तो आपके क्या दिसा होंगे क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है क्या चीज करना है किस तरह से पढ़ना है इसके लिए एक मार्गदर्सन होन एक मार्गदर्सन की भूमिका हमेशा रहेगी तो आपका एक मार्गदर्सन देने वाला भी होना चाहिए और आपके अंदर यह क्वाइलिटी होना चाहिए कि हम सही लोगों से जो इस फिल्ड में जानकार लोग हैं उनसे हम मार्गदर्सन ले तो यह नभगुन है इनको हम अंदर विकास कर सकते हैं कोई भी गुण किसी के अंदर जन्मजात नहीं होता है बलकि उसको विक्सित करने की जरूरत होती है तो हम विक्सित कर सकते हैं क्योंकि करत करत अभ्यास जडमती होत सुजान रसरी आवत जात सिल्पे परत निसान तो आईए अब हम देखते हैं BPSC किस्चिनिया का नाम है अब सवाल उता है कि अगर आप BPSC के मार्धियम से ओफिसर बनना चाहते हैं बिहार की सेवा करना चाहते हैं बिहार सरकार के अंतरगत आप एक आकरसक केरियर का चुनाव करना चाहते हैं तो BPSC की तैयारी कैसे करें? तो BPSC की तैयारी करने से पहले हम थोड़ा overview डालना चाहेंगे कि BPSC क्या होता है? तो BPSC, बियार Public Service Commission, बियार लोक सेवा आयोग इसको हिंदी में बोलते हैं और BPSC का गठन एक सम्वेधानिक प्रावधान के अंतरगत हुआ था 1956 में और इसका सम्वेधान में प्रावधान है कि केंदर पर UPSC यानि यूनियन Public Service Commission रहेगा और प्रतेक राज्य में एक-एक State Public Service Commission रहेगा मतलब राज्य लोक सेवा आयोग रहेगा तो उन्हें में से बिहार का अपना राज्य लोक सेवा आयोग है BPSC पहले जारखंड और बिहार होने के समय जब एक साथ थे तब BPSC पूरे एकिकरित बिहार के लिए भरती लेती थी और अब जो है BPSC सिर्फ बिहार के लेती है क्योंकि जारखंड में जारखंड में जारखंड पब्लिक सर्विस कमिशन नाम का एक अलग सम्विदानिक निकाय बन गया है तो BPSC और BPSC यू तो कई एक्जाम को कंड़क्ट कराती है जिन में से सिविल सेवा है प्रोफेसर है इंजिनियर है डॉक्टर है क्रिश अप्रोफेसर बनने का हम लोग उपकर्म करते हैं तो उसे सिविल सेवा कहते हैं तो बास्तर में शिविल सेवा को पहले समझना पड़ेगा कि सिविल सेवा उसे क्यों कहा जाता है तो जब अंग्रेजों का भारत में आगमन हुआ था तो अंग्रेज बहुत सारे सैनिक को लेकर आये थे तो सैनिक उनके पास एक मिलिटरी होता था तो मिलिटरी वो सैन्ने सेवा के उसमें लोग होते थे परन्तु जैसे जैसे भारत में अंग्रेजों की सथापित होती चली गई तो सैन्ने के अलाबे जो नागरिक परसासन है उसके लिए परसासन को भली भाती सुचारू करने के लिए सैन्ने से अलग कुछ सिविल सेवा की जरुदत पड़ी तो इस तरह से सेवा दो तरका होता है एक सैन्ने सेवा मिलिटरी सर्विस जो की आर्मी नेवी और एर फोर्स के होते हैं और असैन्ने सेवा तो असैन्ने सेवा ही सिविल सेवा कहलाया और तब से इसे हम सिविल सेवा के रूप में जानते हैं अब इसकी भर्ती कैसे होती है देश में, तो भर्ती के लिए दो बोड़ी है, पहला है UPSC, UPSC संगलोग सेवा आयोग, यानि Union Public Service Commission, Union Public Service Commission दो तरह की सेवाओं की भर्ती करती है, एक केंदरी सेवा, केंदरी सेवा वह सेवा है, जिसकी सेवा सिर्फ केंदर सरकार को मिलता है, ज इंडियन Railway Traffic Service, इस फरकार की कई और सेवा हैं, इंडियन Postal Service है, तो इस फरकार की और कई सेवा हैं, जो केंदरी सेवा में आता है, जबकि अधर अखिल भार्ती सेवाओं की बात करें, तो इसमें तीन कैडर है, एक है IIS, Indian Administrative Service, IPS, Indian Police Service, ये दोनों 47 में गठन हुआ था, और 1966 में राजसभा के द्वारा एक नई सेवा, Indian Forest Service का गठन किया गया, चुकि अखिल भार्ती सेवाओं का स्रीजन करने का अधिकार राजसभा को ही है, इसलिए इस सेवा की शुरुगात की गई थी, अब दूसरी और देखें तो PCS या PSC, PSC या PCS प्रतेक राज्य में होता है, जिसे राज्यलोग सेवा यू कहा जाता है, और यह राज्य के सिविल सेवाओं की भरती करती है, और इसी करम में अपना BPSC है बिहार का, तो बिहार भी सिविल सेवा एउजित करती है, लेकिन नाम कुछ यहां अलग होता है, चुकि बिभिन पदों के लिए भरती की जाती ह बिहार सरकार बिभिन पदों के लिए याचिका मांगती है BPSC से और BPSC उन सारों को एक्यूमिलेट करके एक तरह संग्रहित करके और जो सिविल सेवा का परिक्षा लेती है उसे संग्यूक्त परिक्षा के नाम से जाना जाता है इसलिए BPSC का जब नोटिफिकेशन आता है त संग्यूक्त BPSC संग्यूक्त सेवा के रूप में आता है संग्यूक्त परिक्षा के नाम पर तो बिहार के विहील सिविल्हें है तु जो होता है संग्यूक्त परिक्षा और अब तक 1956 से लेकर अब तक 65 बार इसका परिच्छा का आयोजन हो चुका है हलांकि कुछ बार combined भी हुआ है समिलित रूप से भी हुआ है लेकिन अब तक 65 और अब जो है 64V BPSC की आहट है 64V BPSC निकट भविस्ट में एक दो महिना में notify होने की संभावना है तो सभी विद्यार्थियों से है कि 66V BPSC अगर अभी से आप तयारी करने के लिए लग गए तो 66V BPSC में एक सीट पका आपके लिए हो सकता है तो संग्यूक्त परिच्छा जो होता है इसमें अगर पदों को देखे तो डिप्टी कलक्टर, डिएसपी, डिप्टी सुप्रिटेंडेंट अफ फिलिस, सीटियो या असिस्टेंट कमिशनर ये बियार बामिजी सेवा में होता है सबरजिस्टार, नगर कारिपालक पदाधिकारी, सिक्षा पदाधिकारी, ग्रामियन विकास पदाधिकारी यानि विडियो और राजस्वाधिकारी सीओ इस प्रकार से और भी दसवारा सेवाय हैं जिनका कि संग्यूक्त परिच्छा BPSC लेती है अब हम बात करेंगे कि BPSC की तैयारी के लिए हमें क्या करना चाहिए तो BPSC की तैयारी के लिए सबसे पहले हमें BPSC के सिलेबस को जानना पड़ेगा कि BPSC में किस प्रकार के प्रस्म पुछे जाते हैं और ये प्रस्म किन-किन विश्यों से पुछा जाता है तो उसको हमें जानना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, तो आईए हम देखते हैं BPSC का क्या सिलेवस है, तो आईए बात करते हैं, BPSC जो संग्युक्त परिक्षा लेती है, सिविल सेवा की, तो उसमें BPSC का क्या मतलब की एक्जाम का पैटर्न है, तो यहाँ पर आप देखि पहला जो चरन होता है, वो प्रारंबिक परिक्षा का होता है, और दूसरा जो चरन होता है, वो मुख्य परिक्षा का होता है, और दोनों के बारे में हम बारी-बारी से बात करेंगे, आज का जो पूरा विडियो होगा, वो हम PT परिक्षा के बारे में बात करेंगे, और में परिछा के लिए एक अलग सी वीडियो बनाएंगे। तो पी ती हो गया, तो पी ती प्रारमडिक परिछा इसको पी ती का जो फुल फॉर्म है प्रिलामनेरी के टेस्ट होता है, एक सो पचास प्रस्न होते हैं और एक सो पचास अंक होते हैं, 150 जो प्रस्ण होते हैं वो होते हैं MCTQ मतलब multiple choice type question मतलब एक प्रस्ण होता है उसके 4 या 5 विकल्प होते हैं और उनमें से एक सही विकल्प को चुनना होता है question कहां से कुशे जाते हैं GK, GS और maths है तो इसके लिए हम broad discussion next slide में करेंगे और 140 प्रस्ण इसमें GK, GS के होते हैं और 10 प्रस्ण math के होते हैं कुल्मिला के 150 प्रस्ण, अगर 150 प्रस्ण में हम 100 प्रस्ण सही सही हल कर लेते हैं यानि 150 प्रस्ण में से अगर 100 प्रस्ण मेरा सही हो जाता है तो अगर हम किसी भी category में हैं खास करके you are unreserved category में हैं तो हमारा PT qualify हो जाएगा और जब PT qualify हम कर जाएगे तब हम मुख्य परिच्छा देने का के लिए entitled हो जाएगे यानि कहने का मतलब है कि PT जो है वो सिर्फ screening test है यानि यह एक परकार से जो और गंभीर type के परिचारती हैं उनकी छटनी करना इसका लक्ष होता है और गंभीर परिच्छा के लिए गंभी screening test है और यह एक परकार का gate pass भी है यानि कहने का मतलब है कि इसका नंबर तो जुटेगा नहीं आगे carry forward नहीं करेगा सिर्फ यहाँ qualify कर जाना है एक तरह से यह जो होता है यह qualifying nature का होता है qualifying होता है अगर एक बार PT qualify कर गए तो PT का जो अंक है चाहे हम 100 नंबर लाए या 120 नंबर ले आए उसका अंक जो है वो मुख्य परिक्छा के लिए जोड़े नहीं जाएंगे मतलब इसकी भूमका यहीं समाप्त हो जाती है परंतु PT परिक्छा की भूमका इससे हम समझ सकते हैं कि यह एक just get pass का काम करता है यानि अगर किसी विद्यार्थी ने PT परिक्छा दिया और वो असफल हो गया तब फिर वो वही objective परिक्छा देने के लिए फिर तयारी करेंगे रेलवे का तयारी करेंगे बैंक पियों का तयारी करेंगे या फिर तमाम सारे ऐसे जो one day exam होते हैं उनके तयारी करते हैं और अगर एक बार PT पास कर गए तब आप मेंस की तयारी में लगेंगे और आपका जो सागिर्द होंगे जो आपका आपके दोस्त होंगे आपके जो गट्स होंगे, वो एलिक कलास के लोग होंगे, और आपके उन लोगों के साथ उठना बटना हो जाएगा, और इस एक परकार से ऐसा एप्रोच डेवलप होगा, कि सिविल सर्विसेज का मेंस पर इच्छा देने के लिए क्या-क्या कुछ किया जाना चाहिए, उस दौर में पास आएगा, और एक तरह से सही माइने में आप जो ओरिजिनल कंडिडेट होते हैं, वो बन पाएगे, तो पीटी परिक्षा इस दिरिश्ट्री कोन से महतपुर्ण है, कि इसे पास करना हर हाल में जरूरी है, और अगर इसे पास कर गए, तो समझ जाईए कि आधी बाधा आपने पार कर लिया, इसलिए पीटी का बहुत ही महतपुर्ण है, तो आज हम पीटी पर फोकस करेंगे, परन्तु उससे पाले हम मुख्य परिक्षा के सिलेवस को जान लेते हैं, अब यह देखिए मुख्य परिक्षा, कुल मिलाके 1120 अंकों का मुख्य परिक्षा होता है, जिन में से 1020 अंक मेरिट के लिए कल्कुलेट किये जाते हैं, मतलब 100 नंबर जो है, वो मेरिट के लिए कल्कुलेट नहीं किये जाते हैं, वो 100 नंबर कौन सा होगा, आगे हम चर्चा करेंगे, पूरा 1020 नंबर पर मेरिट बनता है, अब मुख्य परिक्षा की बात करें, इ वोखिक परिख्चा यानि साच्छत कार या फिर हम إंटर्व्यू का सकते हैं। जो रिटेन एक्जाम होता है वो पुरा एक हजार अंक का शोता है। इन में से 900 अंक जो है वो मेरिट के लिए कल्कुलेट किये जाते हैं। जबकि इंटर्व्यू के लिए 120 नंबर रहते हैं। और 120 नंबर में से कितना नंबर ला पाते हैं, ये इंटर्व्यू में आपका जो परदर्शन है उस पर डिपेल करता है. तो अगर लिखित परिक्षा की बात करें, जो कि सबसे ज़्यादा वाइटल है, और लिखित परिक्षा पास कर लेने के बाद, उमिदवार एक तरह से पूरी तरह से अस्योर हो जाता है, कि हम इस बार ऑफिसर बनेंगे, अगर इस बार नहीं बन पाए, तो कम से कम अगली बा आपको लिखना पड़ेगा, अगर आप नहीं जान रहे हैं, तो नहीं लिख पाएंगे, इसलिए यहाँ पर जो अध्यन का हमारा स्कोप होता है, वो काफी ब्रॉड हो जाता है, तो लिखित परिक्षा जो है, इसकी अगर बात करें, तो इसके चार खंड होते हैं, चार सेक अगर हम तीस नंबर प्राप्त कर लेते हैं, तब हम हिंदी में क्वालिफाइ हो जाएंगे, और तब हमारा अगला कॉपी जो ये तीन पेपर है, जी एस वान, जी एस टू और अप्शनल, इसकी जाच की जाएगी, अगर हम यहां तीस नंबर नहीं ला पाते हैं, तो फिर ह और आगे के तीन पेपर में कितना भी अच्छा क्यों ना परदर्शन किये हो, आपकी कॉपी ही नहीं जाची जाएगी, तो तीस नंबर लाना जरूरी है, परंतु धबराने की कोई बात नहीं है, जो भी हिंदी वासी छात्र हैं, या अगर हिंदी वासी छात्र नहीं भी है बिहार के हैं, जिसका मदर टंग हिंदी है, तो आराम से तीस नंबर ला सकते हैं, अब यहां अगर तीस नंबर से ज़्यादा भी ले आते हैं, साथ नंबर ले आते हैं, असी नंबर ले आते हैं, फिर भी तीस नंबर जो आपका क्वालिफा है, बस वही तीस नंबर रहेग GS1 300 number के होते हैं GS2 300 number के होते हैं और एक optional paper का चुनाब करना होता है जो की BPSC का notification निकलने के साथ जो PT का form भरते हैं उसी समय चुनाब कर लेना पड़ता है पहले होता था कि PT पास करने के बाद optional का चुनाब करना पड़ता था लेकिन बदले प्रावधानों में BPSC द्वारा या प्रावधान किया गया है कि PT के समय ही आपको optional का चुनाब कर लेना है एक optional का चुनाब करना पड़ता है कई सारे optional है इतिहास है political science है लोग परसाशन है मानव सास्त्र है उसके बाद LSW है भुगोल है उसके अतिरिक्त और भी भासा लेंग्वेज सारे हिंदी मैथली पाली तमाम सारे पत्र है उसके बाद science के कुछ सबजेक्ट है medicine है commerce के कुछ सबजेक्ट है तो ये कुल मिला के 67-67 सबजेक्ट होते है प्रावधान के जिनको पुछा जाता है दूसरे सेग्मेंट में current affairs और तिसरे सेग्मेंट में aesthetics उसी परकार अगर दूसरे GS की बात करें GS paper 2 का तो उसमें पहला सेग्मेंट में इसमें भी तीन सेग्मेंट होता है पहला सेग्मेंट में Indian Policy System दूसरे सेग्मेंट में geography और economics और तीसरे सेग्मेंट में विज्ञान एवंप्रदो की यानि science and technology तो ये पूछा जाता है इसके बारे में हम दूसरे वीडियो में जब हम बनाएंगे कि men's की तयारी कैसे करें तब विस्तार से discuss करेंगे तो अभी जान जाईए और ये interview के लिए जो मोखिक जांच होता है इसकी भी तयारी हमारे यहां कराये जाता है तो कुल मिला के 900 नंबर इधर से और 120 नंबर interview का यानि 1020 नंबर पर कुल merit बनता है और इस merit में से अगर हम 60 परतिसत नंबर ले आए तो फिर हमें officer बनने से कोई रोक नहीं सकता है और हम top 100 का जो है उसकी merit को भी पार कर सकते हैं तो 70 परतिसत से अधीक नंबर लाने के लिए हमेशा सोचना चाहिए अब हम अगले slide में बात करेंगे कि BPSC PT चुकि सबसे पहले PT आता है PT क्वालिफाइ करना बहुत जरूरी है तो PT की तयारी के लिए हमें क्या करना होगा क्या उनका syllabus है क्या चीज उसमें पढ़ना पढ़ेगा क्या रननीती होगी और उसको पढ़ने के लिए किस-किस पुस्तक का किन-किन बुक्स का सहारा लेना पढ़ेगा BPSC PT परिक्षा की यदि बात करें तो PT परिक्षा में कुल 150 प्रस्न पूछे जाते हैं 150 अंक होते हैं उन में से 140 प्रस्न जो होते हैं वो GKGS के होते हैं और 10 प्रस्न मैथ के होते हैं तो इससे साफ पता चलता है कि अब BPSC का जो PT परिक्षा है वो GKGS सेंट्रिक है मतब GK और GGS अगर आपका मजबूत है तो आप आराम से BPSC परिक्षा को क्वालिफाय कर सकते हैं अब सवाल उठता है कि GK और GGS पढ़ा क्या जाए क्या इसके लिए BPSC ने कोई सिलेवस निर्धारित कर रखा है या फिर हमें होलिस्टिक बे में पढ़ना पढ़ेगा तो इस संबंध में गवर तलब है कि BPSC द्वारा जो सिलेवस जारी किया गया है तो काफी संशिप्त सिलेवस है और उससे पता नहीं चलता है कि एक्जेक्टली क्या पढ़ा जाए और बहुत ब्राइडर प्रोस्पेक्टर्स में भी नहीं पढ़ना है हम यहां बात करेंगे कि किन-किन सब्जेक्ट का सहारा लेकर हम BPSC परिक्षा को आराम से क्वालिफाइ कर सकते हैं तो GKGS जैसा कि मैंने बताया GKGS सेंट्रिक है तो GK और GSI है क्या तो बास्तब में GK और GSI को एक नया सब्जेक्ट नहीं है बलकि बच्पन से लेकर आज तक बच्पन से लेकर ग्रिजुएशन करने तक जो हमने समानने जानकारी हासिल किया जो जेनरल नौलेज हमारे अंदर विक्सित हुआ और जो भी हम विशे को पढ़े हैं चाहे वो इतिहास हो पॉलिटिकल साइंस हो या फिर विज्ञान हो या अर्थवेवस्था हो या कुछ समसामाइक घटना करम को हम देखे हैं समझे हैं तो उनी से बनता है GKGS बहुत सारे लोग यह समझते हैं कि GKGS कोई नया सब्जेक्ट है नहीं नया सब्जेक्ट नहीं है अब तक हम जो पढ़े हैं वही जो ग्यान समान में ग्यान का समुच्च है वही GK और GGS है आप BPSC क्वालिफाइ करके राज्य सरकार की वह चाहेगी कि आपके अंदर कुछ क्वालिटी हो क्वालिटी क्या हो तो आप जो है इस देश की इस राज्य की इतिहास कला समस्कृती से बाकिफ हो आप यहां की सासन परणाली कैसे चलती है हमारी राज ब्योस्था क्या है हमारी political system क्या है उसकी जानकारी आपको होना चाहिए हमारा आर्थिक तंत्र कैसे काम करता है हमारा बानी जिब्यपार कैसे होता है हमारा क्रीसी और उधोक कैसे चलता है तो इसके लिए आपको अर्थविरस्था की जानकारी होनी चाहिए उसी परकार हम जिस देश में रहते हैं उसकी भोगली गतिविदियों के बारे में भी हमें जानकारी होना चाहिए और प्रकृति में घटने वाली जो घटनाएं हैं जिनके रहस्यों को सुलजाने वाले बिग्यान हैं चोटे चोटे घटनाओं को और बग्यानिक तंत्र पर अधारित जो भी चीज हैं तो उनका भी अध्यन करना जरूरी हो जाता है उनके बारे में जानकारी रखना जरूरी होता है और आप एक जिम्मेदार नागरिक हैं आप हमेशा ख़वरों से रूबरू रहते हैं तो इसके पास current affairs मतब देश दुनिया में फिलाल क्या घट रहा है इसके बारे में जानकारी होना चाहिए और इसके अलावे कुछ ऐसे तथे हैं जो किसी subject और विसेसी संबंदित नहीं होते हैं परन्तु उसमें क्या होता है कि कुछ सुचनाय होती है तो उन्हें भी जानना जरूरी ह जो कि जिके के तोर पर हम जानते हैं और चुकि बिहार राज जिके निवासी है और बिहार की परिक्षा देने जा रहे हैं तो बिहार के बारे में भी एक overall elementary idea होना चाहिए कि क्या बिहार का इतिहास, कलास संस्क्रिती, राजनीती, भुगोल, धर्म, पर्था, परंपरा ये स ताकि आप math जैसे बिसे को भी असानी से उसके बारे में जनकारी प्राप्त हों, तो आईए हम BPSC के बारे में बात करते हैं, तो सबसे पहले BPSC PT का जो syllabus तो BPSC दौरा इस प्रकार से नहीं गारी किया गया है, परंथू जो question पूछे गया है अब तक प्रारम से, उसके अध सबसे पहले BPSC PT के लिए जो question पूछे जाते हैं, तो एक तरफ तो यहां GS है, जो कि 140 प्रस्निया से रहते हैं, और दूसरी तरफ math जो कि 10 प्रस्निया से रहते हैं, तो सबसे पहले जो 140 प्रस्निया है, उसके लिए हम BKS को देखे, तो पहले नमर पर, पहला जो नमर है वो भारती राज वे उस था, तीसरे नमर पर भारती अर्थ वे उस था, चोथे नमर में हम भुगोल रखे हैं, पाँचवे नमर में समानने विज्ञान, और चट्थे नमर में समसामाई की घटना चक्र, और साथमे नमर में विहार विसेस एवं विवीद, यही साथ से आठ वि इतिहास बिहार का क्या इतिहास रहा है यह जानने की आप से अपिक्षा रखा जाता है तो अगर हम बात करें इतिहास का लावर संस्क्रिती का तो हमें पूरा जो भारत का इतिहास है और उसके साथ साथ विश्व के इतिहास से संबंधित कुछ घटनाओं को भी जानना पड़ तो पूरे भारत की इतिहास में, भारत की इतिहास को हम तीन भाग में बाट सकते हैं, यह प्राचिन इतिहास हैं, भारत का प्राचिन इतिहास, भारत का मद्धिकालिन इतिहास और भारत का आधुनिक इतिहास, भारत के प्राचिन, मद्धिकालिन और आधुनिक इतिहास के अल नाव से भी एक-दो सवाल आ जाते हैं, तो विश्व के इतिहास से भी एक-दो चेप्टर को हमें पढ़ना पढ़ेगा, इसके बारे में जानकारी रखना पढ़ेगा, दूसरे नमबर पर आई ये भारती राजविश्था, तो भारती राजविश्था में क्या है, बैसिकली भारती संब्धान में क्या प्रावधान है, भारती संब्धान के कितने भाग हैं, उसमें कितने अनुछेद हैं, और भारती संब्धान को कितने वार संसोधित किया गया है, और जितना संसोधन हुआ है, उसके बारे में जानकारी से संबंधित प्रस्ण पूछे जाते हैं, बहुत बड़ा सब्जिक्त नहीं है इसमें भारती संविधान को पुछा जाता है। बारती अर्थविवस्था है तो बारती अर्थविवस्था जो Indian Economy है इसमें भी कुछ basic प्रस्थ के साथ साथ जो current से related question होता है वहाँ से पुछा जाता है तो economics की जो समानमे जानकारी है जो basic economics है ये तो हमें रावना जाहिए कि भाई आर्थिक किलिया कैसे काते हैं अर्थ बेस्था के क्या-क्या उपांग है उत्पादन, बितरन, खपत से संबंधित जो जानकारी है वह होना चाहिए और कुछ आर्थिक सब्दावली जैसे बैंक से संबंधित है उधोग जगत में कुछ-कुछ ऐसे टर्म परियोग होते हैं जो आम तोर पर दूसरी जगह नहीं होते हैं उनके बारे में हमें जानकारी रखना पड़ेगा आँ उसके बाद करेंट अफेर्स जो की अर्थ बेस्था से संबंधित करेंटी सूज है उसको भी जानकारी हमें रखना पड़ेगा को चोथे निम्मर पर आई ये भुगोल हो कि भुगोल में क्या है कि भुगोल अच्छे खा से परसंद हते हैं और भुगोल की जानकारी और दyparat कियों को काफ़ी घराई से होना चाहिए अब भुगोल की बात करें तो इसमें तीन प्रकार के भुगोल आते हैं एक तो विश्व का भुगोल आता है दूसरा भारत का भुगोल है और तिसरा चुकी बिहार का एक जान दे रहे हैं तो बिहार का भुगोल से सम्मंदित भी जानकारी रखना चाहिए और चौथा अगर आप भुगोल को बढ़िया से पढ़ना चाहते हैं उनके प्रस्नों का जवाब अच्छी डंग से देना चाहते हैं तो आपको किसी एकलस का भी जानकारी होना चाहिए मतलब जो देश-विदेश के मानचित्र है उस पर पहिनी नजर होनी चाहिए और पूरे देश-विदेश के जो मानचित्र है उनकी समझ होनी चाहिए इसलिए मानचित्र अध्यन भी इसमें काफी जरूरी हो जाता है और मानचित्र अध्यन के बिना हम भुगोल के प्रस्नों को सहिस्ता से उत्तर नहीं दे सकते हैं इसलिए मांचीत रज्ञन भी जरूरी होता है इसके लिए एक अटलस भी होना चाहिए अब बात करता है समाननी विग्यान की और समाननी विग्यान में भी अच्छे खासे प्रस्ण रहते हैं बुगोल और विग्यान लगबग बराबर 15-20 करके सवाल रहते हैं तो अगर विग जिसमें की बाइलोजी या फिर बोटनी जिलोजी का सकते हैं वहां से प्रस्ण होते हैं और दोनों से लगबग अगर प्रस्णों की संख्या माने तो आदी आदी अगर विस प्रस्ण पुछा गया तो दस प्रस्ण फिजिकल सैंस से रहेंगे और दस प्रस्ण बाइलोजीक किसे सवाल रहते हैं और फिर बिज्ञान एवं प्रदोकी से भी सवाल रहते हैं मतलब हाल फिलाल में जो नया यूग है विज्ञान और प्रदोकी से सम्मंधित क्या-क्या कुछ किया जारा है tua नया अविश्कार हो रहा है क्या नया इनोवेशन हो रहा है इन सब बातों को भी जानना जरूरी होता है इस तरह से समाने बिज्ञान की हम तैयारी करके इनके प्रसनों का उत्तर दे सकते हैं इसके बाद आये समसामाई घटना चकर करेंट अफियर्स तो करेंट अफियर्स की जानकारी होनी चाहिए और करेंट अफियर्स की जानकारी के लिए हम क्या करें तो current affairs की जानकारी के लिए यह जरूरी है कि रोजाना हम current affairs से रूबरू रहें ऐसा नहीं कि हम जब exam आये तब फिर current की किताब में खोज रहें रट रहें तो यह तरीका क्या होता है कि मनुस्य का क्योंकि जो मस्तिस्क होता है volatile nature का होता है एक साथ हम कई सुचनाओं को यदे receive कर लिए तो वो हमारे दिमाग में store बढ़िया से नहीं रह पाता है और वो हयाद नहीं रहता है इसलिए गटनाओं के साथ हम रहें गटनाओं से हमेशा रूबरू रहें तो गटनाओं से रूबरू के लिए क्या है कि आप रोजाना अख़वार पढ़ें रोजाना टीवी देखें टीवी में जो समचार होते हैं उसको देखें फालतू का बहुंस नहीं देखना है अब रेडियो पर समचार सुन सकते हैं बीवी सी का नियूज सुनिए या फिर जो कासवानी द्वारा प्रवात और समचार संधिया उसको सुनिए अगर आप रेडियो मुवाइल पर भी डाउनलोड कर सकते हैं अब तो मुवाइल में बहुत सारे एप है यहां पर की रेडियो की सुविदा होती है बीवी सी अब बंद हो चुकी है अब यूटूब पर चलता है यूटूब और फेस्बूग पर बेवी बीवी सी चलता है वहाँ से देख सकते हैं इसके अलावा मेगजिन है और फिर फिर येर्वूप यानि कहने का तात्पर यह है कि करेंट की तयारी के लिए बार-बार रिपिकेशन होना चाहिए एक ही चीजों का जैसे उधारन के लिए कि अगर आज रात हमने कोई न्यूज सुना रेडियो में या टीवी में देखा तो वो न्यूज हम सुनके सो गए फिर बहुत सारी चीज हमारे दिर्ग मस्तिस का हिस्सा बन जा रहा है और वो याद रहेगा और उसी चीज को बाद में हम किसी मैगजिन में पढ़ते हैं तब जो क्या होता है ट्रिपलिंग हो जा रहा है यानि पूरी तरह से अस्थाई और अगर एक जाम का समय आ गया तो पुना रिवीजन के लि हम लोग सहारा ले सकते हैं और इस तरह से फिर कर्डेंट की कोई अस्थाई हो जाएगा इसके अलावे आप साथमे नमर में देखिए बिहार विसेश और विवीद इसको रखें तो चुकि बिहार का एक्जाम देने जा रहा है तो बिहार के संबंद में अच्छी खासी जान समस्या है बाग गरीवी बेरुजगारी सुखा माइगरेशन इन सब समस्याओं को हम जानेंगे इसके अलावे कुछ विवीद परस्में होते हैं जो पूछे जाते हैं वह जेनरली किसी इन विस्यों में नहीं होता है विसाइक किसी विसाइका स्पेसल मतलब जीके से होता है जैसे कि बिस में सबसे लंबा उचा बड़ा छोटा बारत में सबसे बड़ा उचा लंबा छोटा बिस में पर्थम बारत में पर्थम महिलाओं में पर्थम यह सब जो टॉपिक होते हैं या फिर अविस्कार अविस्कारत वो किसी खास विसे से नजूड कर इसके लिए में जो दस प्रस्ण होंगे तो पहले तो प्रस्ण नहीं से पुछे जाते से जाता इंट्रिप्रटेशन बगए रखा जो कि मैथ से आई यसी किया है तो उनके लिए थोगा कमफटेबुल होता है लेकिन आप इधर हाल के दिनों में देखा जाए तो टोटल जो है कमर्सियल मैथ पुछा जाता है और कमर्सियल मैथ के को अगर हम जानते हैं जैसे प्रतिसत है लावहानी है बटा है अनुपात समानुपात है रेल गारी संबंधित प्रस्ण नाव संबंधित प्रस्ण तिन सब प्रस्णों को अगर हम जान रहे हैं तो आराम से दस का दस हम सॉ डियारी के लिए किन-किन पुस्तकों का शहारा ले जा रहे हैं तो थोड़ा जटील होता जा रहा है तो अगर VPSC, PT में की तयारी के लिए अगर बुक की बात करें तो बहुत सारे लोग बोलते हैं कि बहुत ज़्यादा बुक नहीं खरीदना चाहिए कोई एक बुक रख लिजिए और उसी को पढ़िए यह बात कुछ हद तक सही है परन्तु यह उनके लिए सही है जिनके पास और अन्य संसाधन मौझूद है जो कहीं कोचिंग इंस्टिटूट जा रहे हैं जिनके पास कोई मार्ग दर्शन है या फिर जिसका स्कूली दिनों में या फिर इंटरमीडियेट लेबल पर खुँँ अच्छी तरीक के से पढ़ाई हुई है तो उसके लिए एक बुक जरूरी होता है परंतु अगर बिल्कुल जो है स्वाध्याय के सेल्फ अस्टड़ी के जरिए वीपेसी के त्यारी करना है अपने आप से करना है खुद से करना है तब फिर आपको किताबों की जरूरत पड़ेगी और एक नहीं बलकि दो-तीन किताबें रखने पड़ेगी परंतु दो-तीन किताबों को रखेंगे परंतु उन्हें से जो सबसे मुख्य किताब होगा उसको आधार बना कर हम तयारी करेंगे तो आईए आज हम उन सारे बुक का हम लिस्ट आपको देंगे बताएंगे जिसकों की खरीद कर या कहीं से भी उपलब्द कराकर आप BPSC-PT का अच्छी तरीके से त्यारी कर सकते हैं अगर पुस्टकों की बात करें तो हमें सारे खंड के अलग-अलग पुस्टकों की बात करने पड़ेगी तो सबसे पहले आईए इतिहास तो इतिहास के भी जैसा कि मैंने बताया कि चार खंड होते हैं पहला जो प्राचिन इतिहास होता है दूसरा मद्दिकाली इंतियास तीसरा आधूनिक इतियास और इसके अलावे विश्व के इतियास के भी कुछ टॉपिक से प्रस्न पुछे जाते हैं तो प्राचिन इतियास में जो चार पुस्तक मैंने पढ़ा है उसके बारे में मैं जिक्र करना चाहूँगा लिए जाते हैं बहुत ही ऑथेंटिक बुक है परन्तों चुकि यह बुक काथी टफ है इसको समझेना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि बहुत टफ लेंग्वेज में लिखा गया है तो इसके लिए मैं कुछ और बुक का बात करता हूँ यह NC80 का बुक है रामसरन सर्मा द्वारा लिखा हुआ बुक है तो इसको आप ले सकते हैं 11-12 क्लास में चलता है NC80 का बुक बारत का प्राचिन भारत का इतिहास तो यह है इसके अलावे एक रामसरन सर्मा का बुक है बारत का प्राचिन इतिहास तो इसको भी देख सकते हैं और अगर ये तीनों बुक का अगर आपको हाट लगे तो सबसे जो बेहतरीन बुक है वह इसके पांडे का है प्राचिन भारत इसमें क्या है? कि तमाम सारे बुक का एक जिस्ट निकाल कर लिखा गया है तो इसके सहारे आप देख सकते हैं और इसकी तयारी आप अच्छी तरीके से कर सकते हैं प्राचिन भारत का और इसके अलावा जो प्रारंब में ही बोलता हूँ हलाकि मैं उसका जिक्रांत में करूँगा कि लुसेंट जो है उसका अध्यन काफी जरूरी है लुसेंट जीके और लुसेंट जीयस तो इन ये जो जीके की किताब है इसमें भी आपको इतिहास की धेर सारी सामगरी मिल जाएगी परन्तु सिर्फ लुसेंट पढ़ने से नहीं होगा लुसेंट पढ़ना जरूरी है परन्तु अगर ये आप सोचते हैं कि सिर्फ लुसेंट पढ़ने से हो जाएगा तो ऐसा भी नहीं है मतलब लुसेंट भी पढ़ना जरूरी है और लुसेंट के अलावे और अधर बुक्स को भी पढ़ना जरूरी है तो मैं समझता हूँ कि इन बुक्स में से लुसेंट के अलावे कोई एक या दो भुक खरीदा जा सकता है अब आईए मध्यकालिन भारत मध्यकालिन भारत में देखें दो किताब़ा यहां भी मैं एसके पांडे का जिकर करूँगा एसके पांडे का जो भुक है इसमें काफी जिस्ट लिया गया है सारे पुस्टकों का और उसके अलावे एक बुक लेना चाहते है तो फिर इम्तियाज अहमत का ले सकते है यह अभी मध्यकालिन भारत पर लिखा हुआ बहुत बहतरीन पुस्टक है इसमें अंतर के आए दोनों भुक में कि इसमें थोड़ा संशिप्त में लिखा गया है पॉइंट और तथ्यों का संगरा ज़्यादा किया गया है और यह होलिस्टिक ब्यमें लिखा गया है इसकी अतिरिकतेक NCRT का है यहां फोटो उपलवज नहीं है परन्तु NCRT का जो बुक है मद्धिकालिन भारत का NCRT Medieval और इनके लेखा का है सतीष चंद्र तो सतीष चंद्र का बुक लेकर सतीष चंद्र का इसे अलग से भी बुक आता है तो यहां पर सतीष चंद्र का बुक लेकर भी हम तयारी कर सकते हैं तो मद्धिकालिन भारत के लिए भी इन तीन में से कोई एक बुक लेकर हम पढ़ सकते हैं। इसके अतिरिक्तु आधूनिक भारत की अगर बात करें, तो आधूनिक भारत को थोड़ा अच्छे जंग से पढ़ना पढ़ेगा। चुकि जितने भी प्रस्ण पूछे जाएंगे इतिहास के अंतरगत, कुल मिला के अगर देखें कि बिहार का इतिहास भी मिला दिया जाए, तो बिपेसी में तकरीवन 35-40 कोश्चन जो है वो इतिहास से ही हो जाते हैं। तो इस कारण से हमें इतिहास के पुस्टकों को बढ़ियां से पढ़ना पड़ेगा, उसकी तयारी भी अच्छी जंग से करने पड़ेगी। और उनमें से भी अगर आधूनिक इतिहास की बात करें, तो लगबग आधा जो परस्टन होता है, मतलब 50% कोश्चन जो है, वो मद्दिकालिम भारत और प्राचिन भारत से पुछा जाता है, जब कि 50% कोश्चन जो है, अकेले आधूनिक भारत से पुछा जाता है। तो आधूनिक भारत में जिन पुस्टकों को मैने पढ़ा, उनमें से 5 किताब को यहाँ दिखा रहे हैं, यह एक अस्पेक्ट्रम का बुक है, अस्पेक्ट्रम का इनके लेखा कहें राजी वहीर, राजी वहीर द्वारा लिखा गया या बहुत बहतरिन पुस्टक है, परन् दुसरा भुक जो भारत का स्वतनता संगर से यह बहुत ही लिजेंडरी भुक है, आप परिक्षा की तैयारी कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, कोई भी आम नागरी को, भारत की किसी भी आम नागरी को, जो इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल है, उसके बारे में जानकारी प्राप् बातों का जिस प्रकार से विपिन चंद्र ने विवरन किया है, बिल्कुल कहानी जैसा लगता है, हलाकि एक बार पढ़ने से नहीं होगा, इस किताब को कम से कम दो बार पढ़ना पढ़ेगा, तो यह है, इसके अतिरिकत हम आदुनिक बारत के लिए NCRT का बुक है, इसके भ उनमें से भी सबसे अच्छा बुक को देखा जाए, तो यह परिक्षावानी का है, परिक्षावानी में तक्ष्यों का बहुत अच्छा संग्रह दिया है, परन्तु इसे पढ़ने के लिए और भी एक जुलरी बुक का सहारा लेना चाहिए, तो यहां मैं यही कहना चाहूँ तो विश्वी इतिहास में अगर हम पढ़ना चाहते हैं, वैसे अगर विश्वी इतिहास में नहीं ज्यादा डिक्ष में जाना चाहते हैं, तो फिर लुसेंट का जो विश्वी इतिहास का पार्ट है, वहां से भी कंप्ली आपका हो जाएगा, परन्तु कुछ पुस्तक का हम जिक्र करना चाहते हैं, जिन में से ये देखिए, पत्ना उन्वर्सिटी का teach yourself है, तो इसमें विस्वी इतिहास के बारे में, पर्थम विस्वूत, दिती विस्वूत के बारे में अच्छी जानकारी दी गई है, इसके अलावा अगर संपूर्ण विस्वी इतिहास को पढ़ना चाहते हैं, तो फिर दिनानात बर्मा का ये बुक है, इसमें भी, हलाकि एक दो चेप्टर, दो तिन चेप्टर ही ज़्यादा महतपूर्ण है, इसलिए पूरी किताब पढ़ना जरूगी नहीं है, इसके अतिरिक्ति जो है, एक इतिहास की ज्यान चंजादव का किताब है, ज्यान इतिहास, तो यह भी अच्छा किताब है, इसमें डाइग्राम बना कर दिया हुआ है, कई सारे विद्यार्थी इसको पसंद करते हैं, इसके अलावा, एक नितिन जिंगान का बुक है, यह मेनली कल्चर को लेकर है, आर्ट अन कल्चर की जो बात करते हैं हम, उससे जो सवाल होता है, हलाकि यह पुस्तक UPSC के लिए काफी इंपोर्टेंट है, UPSC वाले विद्यार्थी इसको खरीटते हैं, तीमेच का बुक है, मेग्रोहिल का, और इसमें काफी अब चलते हैं, दूसरे विशेपर, राजब्यस्था में क्या है, तो सबसे जो बहतरी इन बुक है, जो लिजेंडरी बुक है, वह है, एम लच्मी कांत का, लच्मी कांत का बुक, अगर इस बुक को आप पढ़ लेते हैं, तो आपका PT के साथ साथ मेंस की भी तैयारी अच् चीजों को जहां, जो यहां बढ़िया से डिसकसन ने किया है, उसको यहां पर दिया हुआ है, इसको ले सकते हैं, और या तो फिर इन दोनों में से कोई एक, या तो प्रतियुक्ता दरपन का तिरिक तांक ले लिजे, या फिर भारती राजब्यस्था जो परिक्षावानी क है, परिक्षावानी का, परिक्षावानी का भारती राजब्यस्था, यह काफी महत्पुर्ण किताब है, अर्थवेस्था में पुस्तक है, भारती अर्थवेस्था या सार्थक पुब्लिकेशन का है, कुमार सर्वेस्थ के द्वारा लिखा हुआ पुस्तक है, बहुत ही ब परिच्छावानी का तो उसमें भी जो आर्थिक सब्दावली है उसका खुँ अच्छा जिक्र किया हुआ है परिच्छावानी का भारती आर्थवरुस्ता इस मुस्तव को हम खुँ भली बाती तरीके से पढ़कर जान सकते हैं और इसकी आतिरिक्त जो भी करेंट जो अर्थिक घटना चक्र है उसका अध्यान जो है वो काफी जरूरी हो जाता है इसके अतिरिक्त हम अगर भुगोल की बात करें तो भुगोल में देखिए यह सब पुस्तक है अब देख सकते हैं यह भुगोल महिस्कमार बर्नवाल का संचिप्त में अच्छा लिखा हुआ है और इसके सहारे हम भुगोल को अच्छी तरीके से तैयारी कर सकते हैं इसके अलावे यह DR कुलर का है तो यह कुलर का बुक चुकि काफी मोटा है और काफी सारे लेकिन अगर कोई भुगोल में किलियर कंसेप्ट चाहते हैं तो यह मेगरोहिल का बुक है और इसमें तमाम सार बुगोल का इतने अच्छी डंग से दर्साया गया है कि बुगोल में बिल्कुल किलियर कंसेप्ट हो जाएगा अलाकि ये खास करके जो मेंस के विद्यार्थी है जो मुख्य परिक्षा में ऑफिसनल रखे हैं बुगोल उसके लिए जादा उपियोगी ये किताब है इसके अलावा एक देखिये परिक्षा वानी का है बारत का बुगोल ये अभी काफी अच्छी तरीके से लिखा गया है इसको भी हम बढ़िया से लेके पढ़ सकते हैं इसके साथ साथ एक एतलस का बुग ये जरूरी है एतलस का ब अब आईए फीग्ञान तो विग्ञान में सबसे जो बहते इन बुग है फिग्ञान की तो है लुसेरिक आcc या बुक हर विद्यारती के पास होना चाहिए बिग्ञान की लिए लुसेरिक अगर आप मुसेरिक इस बीज़्ान को पढ़ लेते हैं तो बहुत कुछ जादा कर इस बुक को भी हम पढ़ सकते हैं इसके अतिरिक्ते अगर आप विस्तार में जाना चाहते हैं अच्छी तरीके से साइंस पढ़ना चाहते हैं तो परिक्षावानी का दो फुस्तक है इसको आप पढ़ लिजी एक है बहुती के मम रसाइन दिग्यान फिजिक्स और केमेस्ट्र इसको जो परिच्छा में जो अबजिक्टी परिच्छा में पूछा जाता है उसको हम अच्छी तरीके समझ सकते हैं कई सारे कंसेप्ट को समझ सकते हैं कई सारी आपधारनाओं को हम अच्छी तरीके से जान सकते हैं और यह लुसेंट है जो जीके का लुसेंट है इसके बा बुक्स के बारे में हम बात करेंगे, कि कुछ-कुछ बुक्स और साहयक के रूप में आप रख सकते हैं, अब आपने पढ़ लिया, पढ़ने के बाद आपको ये पता नहीं चल रहा है कि कोस्चन कैसे पूछा जाता है, तो कोस्चन के लिए, आप सबसे पहले, एक कोई कई सारे गाइड आते हैं असपार्ट पब्लिकेशन का आता है संदर्व पब्लिकेशन का आता है और फिर रुकमिनी सीरीज भी निकालने लगी है तो ये कोश्चन बैंग से क्या होगा कि तमाम जो BPSC और BSSC द्वारा पुछे गए कोश्चन है उसकी प्रकृति से हम बाकिफ हो जाएंगे जो अब तक पुछा गया है और उस प्रस्नों का यदि हमें पूरा असपस्टी करन के साथ पूरा डिस्कसन के साथ अगर हल चाहिए तो हल के लिए आप ये गटना चक्र का जो बुक है उसको ले सकते हैं गटना चक्र के कुछ बुक को हम यहां पर दिखाया है जैसे ये देखें भारती इतियास का बुक है ये समाने भिज्ञान का बुक है ये समाने भुगोल का बुक है इसी तरह से हर विशे का बुक जो है इसमें objective question का जो discussion है जो इसका description है question का उसके साथ बहुत अच्छे जंग से लिखा गया है। किसी question का answer यह क्यों होगा। अगर मालिया कोई question है उसमें से उसका answer भी क्यों होगा। तो उस तथी के बारे में अच्छी जंग से दर्शाया गया है। और A, B, C क्यों नहीं होगा। इसके बारे में भी दर्शाया गया है। तो यह book बहुत अच्छा है। इसको जो है हम practice के लिहाज से इसको पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं और कर सकते हैं। इसके अलावे कुछ-कुछ चीजों को जैसे कि अगर हम आपके पास थोड़ा सा रटने की ठीक ठाक छमता है, याद कर सकते हैं। तो speedy type का जो books है, तो उसको भी हम ले सकते हैं। तो speedy के कई सारे book आते हैं, ये, देखिए, speedy का gk है, इसी परकार इसका gs भी आता है, और इसका एक year book भी आता है, बहुत छोटा सा year book है, मातर 40 रुपेया में आय जाता है, तो इसमें क्या है, कि तथ्यों को रटने के लिए current affairs का बहुत अच्छा तयारी होता है। तो speedy का बुक भी आप अपने तयारी के दोरान उपयोग में ला सकते हैं, क्योंकि इसमें objective प्रस्णों का संग्रा होता है, और सीधा one linear tap के question होते हैं, बहुत सारे बिद्यार्थियों को इस परकार का प्रस्ण पढ़ने में आनन्द आता है, तो उसके लिए इस परकार का book क सहारा ले सकते हैं, तो इस परकार से BPSC की तयारी में आपको किन-किन पुस्तकों का सहारा लेना पड़ेगा, इसको मैंने दिखाया, अब है तयारी, कि तयारी कैसे करें, तो तयारी के लिए सबसे जो जरूरी है, वह यह है कि अगर आपने ठान लिया कि मुझे BPSC करना है, और आप बिल्कुल जो है New Commerce विद्यार्थी हैं, तो इसके लिए आपको कम से कम दो साल का समय लग जाएगा, दो साल के लिए आप तयार हो जाएए, मेहनत करने के लिए, सही दिखा में प्रियास करने के लिए, धीरज के साथ, धैरी के साथ, और लगतार सफलता को एचीव क करने के लिए, तो इसमें क्या है, कि अगर आप लग गए, तो सबसे बड़ी जो बात है, वह है निरंतरता, कि आपके पास निरंतरता होनी चाहिए, अगर ऐसा नहीं है कि आज इस वीडियो को सुने, और काफी प्रभावित हो गए, और एकी दिन में जो है 16 घंटा, 18 घंट पढते हैं, तो रोज पढ़िए, दो गंटा भी पढ़ते हैं, रोज पढ़िए, निरंतर पढ़िए, वैसे अगर सबका अपना-पना होता है, अब विद्यार्थी के उपर डिपेंड करता है, कोई विद्यार्थी बहुत कम पढ़कर भी अच्छा समझ लेते हैं, और किसी को उसी चीज को समझने के लिए ज्यादा पढ़ना पड़ता है यह आप पर डिपेंड करता है लेकिन समानने तोर पर अगर देखे कि एक समानने विद्यार थी अपने और अतिरिक्त कारियों को करते हुए कितना पढ़ना चाहिए तो उसके लिए समय है कि कम से कम आठ से दस घ के लिए निकल रहा हो और उस रूटीन को आप अच्रसा तो नहीं लेकिन कम से कम उसका 80-90% फॉलो करने की कोशिश कीजिए और देखिए कि आपकी तयारी मतलब 15-20 दिनों में आप अपने अंदर फरक महसूस करने लगेंगे आप प्रसनों के जवाब देने लगेंगे और कि छमता को बढ़ाने के लिए आप क्यूँ फिर खांपिशन में बहाग ले सकते हैं आप साथियों के से सथ दिस्करसं ही कर सकते I and be reduced अब इसरा होता है कि आप तेस्ट का आयोजन हो रहा है तो वहां जाकर भी आप सास्ट के सखते हैं और अपना छमता और अपना आकलन स्वेंग कर सकते हैं कि हम कितना पानी में हैं और हमें और क्या करने की जरूरत है तो इसमें क्या है कि आप निरंतर्ता को बनाए रखिए और आसावादी रहिए अपने आप पर भरोसा रखिए वह दिन दूर नहीं है जब आप BPSC का PT आराम से क्वालिफाई कर जाएंगे उसके बाद मेंस भी आराम से क्वालिफाई कर जाएंगे इंटर्वियू में आपके अच्छे नंबर प्राप्ता होंगे और आप वह दिन दूर नहीं है जब एक से दो साल में आप आफिसर बनकर समाज के सामने हाजिर हो जाएंगे तो इसी के साथ मैं यही समाप्त करता हूँ आपकी सफलता के सुवकामना के साथ और अगले वीडियो में में मेंस परिक्षा के वारे में बिस्तित रूप से बताऊंगा धन्यवाद